आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आपके पास भी computer या laptop है चाहे वे किसी भी company का हो, कोई सा भी model हो, कितना भी पुराना हो, या कितना भी नया हो आप उसके अंदर Google Meet application कैसे इस्तिमाल कर सकते हो, कैसे use कर सकते हो या कैसे download कर सकते हो, आईए जानते हैं इसके लिए मैं आपको दो तरीके बताऊंगा और दोनों में सब कोई भी तरीका इस्तिमाल कर सकते हैं क्योंकि दोनों ही तरीके सब computer laptop में काम करते हैं सबसे पहले अपना net connection चेक कर लेजिए चालू है या नहीं तो हमारा net connect है फिर यहाँ पर सबसे पहला तरीका आप देख लिजिए पहला तरीके में आपको कोई भी web browser चालू कर लेना है Google Chrome चालू करें Firefox चालू करें या कोई भी application चालू करें आप देख लिजिए तो यहाँ पर हम Google Chrome को चालू करेंगे अगर आपके computer laptop में Google Chrome नहीं है तो आप इसे install भी कर सकते हैं बेहती हसान है यहाँ पर आप ऊपर की तरफ search करें इस box के अंदर Gmail तो यहाँ पर अपना Gmail लिखिए और उसको sign in कर लीजिए तो यहाँ पर हम इसे sign in कर लेते हैं यानि simple आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है अपना Gmail है वो sign in कर लेना है जहाँ पर आपके सारी mails वगरा आती रहती है तो यहाँ पर हम उसे open कर लेते हैं फिर हम आपको दूसरा तरीका बताएंगे तो यह open हो चुका है अब यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है यहाँ पर आपको मिलेगा नीची के तरफ MWT तो यही है Google Meet का option अगर आप Meeting जॉइन करना चाहते हैं तो नीचे वाले पर क्लिक करें अगर आप Meeting क्रेट करना चाहते हैं तो New Meeting पर क्लिक करें तो यहाँ पर हम Join Meeting पर क्लिक करते हैं Meeting code डाल दीजिए यहाँ पर आपकी Meeting जॉइन हो जाएगी वन आप New Meeting क्रेट करेंगे तो यहाँ पर New Meeting क्रेट हो जाएगी यहाँ पर New Meeting का लिंक आचुका है आप देख सकते हैं पर अगर यह तरीका काम नहीं कर रहा है तो दूसरा तरीका आप इस्तेमाल कर सकते हैं दूसरे तरीके में भी आपको कोई भी वेब ब्रावजर चालू कर लेना है चाहे आप Google Chrome करें या Firefox अब यहाँ पर आप डारेक्ट लिख दीजिए गूगल मीट तो यहाँ पर लिखिए गूगल मीट यहाँ पर लिखिए और एंडर कर लिजिए पहली यह दूसरी वेब साइड ही आपके पास आ जाएगी https www.google.com इस पर द्यान दीजिए और इस वाले पर किलिक कर लिजिए यहाँ पर लिखाये गूगल मीट इस पर किलिक कर लिजिए थोड़ा सा वेट कर लिजिए और आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा और अगर आप यहाँ पर मीटिंग जॉइन करना चाहते हो तो इस वाले पर कोड डाल दीजिए अगर आप मीटिंग क्रेट करना चाहते हो त तो new meeting पे click करके अपनी new meeting create कर लीजिए तो जो चाहें आप कर सकते हैं इन दोनों में से कोई भी तरीका इस्तिमाल कर सकते हैं और कौन सा तरीका आपको अच्छा लग रहा है हमको comment करके जरूर बताईएगा